जय Shri Ram I am doctor Manish Jaiswal. अभी भी कई लोगों को चॉइस फिलिंग चॉइस भरने में दिक्कत हो रही है और वो समझ नहीं पा रहे हैं एग्जैक्टली। इसका कारण ये है कि कई सारे लोगों ने उन्हें कंफ्यूज कर दिया है कि जिस मार्क्स पे आपको जो कॉलेज मिलने की संभावना है उसको सबसे ऊपर में रखिए। तो मैं आप लोगों को allotment process ही समझा देता हूँ, चीज़ें आपको ज़्यादा क्लियर और आसान हो जाएंगी। यहाँ पर हम लोग बात करें छत्तीसगढ़ नीट काउंसलिंग 2024 की, और मैं अपने यूट्यूब चैनल के कमेंट में ये देख पा रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे अभी भी चॉइस फिलिंग को लेकर कंफ्यूज्ड हैं और उनका जैसे मेन कंफ्यूजन ये है, उदाहरण के तौर पे लेते हैं कि जैसे किसी का 571 नंबर है अनरिजर्व कैटेगरी से, यूआर से। अब ज़्यादातर जगहों पे ऐसा लग रहा है कि ये कट ऑफ मार्क्स के आसपास है, मतलब इसी के आसपास कट ऑफ जाएगा। ज़्यादा संभावना ये है अगर इनको कॉलेज अलॉट होता है तो government medical college Mahasamund allot हो सकता है। अब किसी ने इनको कह दिया कि भाई आप अपने पहले चॉइस में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज महासमुंद को डाल दीजिए। देखो दिक्कत कोई नहीं है, ठीक है, आप जीएमसी महासमुंद को डाल सकते हैं। चॉइस फिलिंग करना आपकी मर्जी पे डिपेंड करता है, पूरी तरह से आप स्वतंत्र हैं, लेकिन इस अवस्था में आप अपना खुद का नुकसान भी कर सकते हैं। कारण ये क्योंकि अभी तक 100% एग्जैक्ट डेटा किसी भी काउंसलर के पास या किसी के भी पास नहीं है जो ये क्लियर बता सके कि छत्तीसगढ़ में जो मेरिट लिस्ट है उसमें आपकी पोजीशन क्या है। हमारे पास या किसी और के पास भी जो डेटा उपलब्ध हैं वो शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं हो सकते। कई छात्रों के मिसिंग डेटा है उसमें, कट ऑफ इसके नीचे भी जा सकता है और इससे ऊपर भी जा सकता है। प्लस जब अलॉटमेंट होता है तो वहाँ पर चीज़ें कैटेगरी वाइज भी होती हैं और हर वर्ग में अलग-अलग, चाहे अनरिजर्व हो, S T, S C, O B C हो, इंडिविजुअल कैटेगरीज भी होती हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक सिंपल सा allotment process बता देता हूँ, आपको चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी कि कैसे यहाँ पर छत्तीसगढ़ में आपको चॉइस फिलिंग करना चाहिए, राइट। तो ध्यान से समझिए, allotment process पे हम लोग बात करने वाले हैं। उदाहरण के लिए कोई मार्क्स और कैटेगरी यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं। सपोज मैं मान लेता हूँ कोई ओबीसी का स्टूडेंट है, अदर कैटेगरी से भी आप कंपेयर कर सकते हैं, जिनके ओवरऑल मार्क्स हैं 590, 590 मार्क्स हैं, ठीक है। तो बट ऑब्वियस है इसके दो रैंक होंगे, एक अनरिजर्व अनारक्षित, दैट मीन्स कि मेरिट लिस्ट में सीक्वेंस से जो नाम बनता है वो रैंक होगा, और दूसरा रैंक इनका बनेगा ओबीसी। ऐसे ही एस टी, एस सी और इसमें अदर जो कैटेगरीज हैं, ई डब्ल्यू एस हैं, वहाँ पे भी आप कंपेयर कर सकते हैं। नाउ सी, तो जब मेरिट लिस्ट में इनका पहले बात तो एक इन्होंने अपना मार्क्स 598 इनपुट किया है, प्लस इन्होंने चॉइस फिलिंग में डाला होगा, जो भी डाला होगा, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज को जिस भी लिस्ट के अकॉर्डिंग डाला होगा, डेंटल कॉलेज डाला होगा, जो प्राइवेट हैं ये डाला होगा, मेडिकल और डेंटल है ना, सीक्वेंस वाइज इन्होंने डाला होगा। अब बात करते हैं कि किसी की सलाह से सपोज इन्होंने ये कहा कि भाई 590 कट ऑफ के आसपास है तो आपको ज़्यादा चांसेस हैं कि दुर्ग भिलाई, इन्होंने क्रम में डाल दिया, पहले नंबर पे भिलाई का कॉलेज डाला जीएमसी, अभी जीएमसी की बात करें, दूसरे नंबर पे इन्होंने रायगढ़ डाल दिया है, सपोज़ किसी ने इनको बोल दिया, तीसरे नंबर पे इन्होंने अंबिकापुर को डाला है। ऐसा इन्होंने इसलिए किया क्योंकि किसी ने बताया कि भाई आपको भिलाई के कॉलेज मिलने की संभावना ज़्यादा है। इन्होंने Pandit J N M medical college, Jagdalpur college, SIMS Bilaspur, Rajnandgaon इसको छोड़ दिया है क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि वो कॉलेज तो इनको नहीं मिल सकता। अब ध्यान से समझिएगा डिफरेंस क्या आता है। जब अलॉटमेंट का प्रोसेस होता है तो सबसे पहले ये देखा जाता है कि एज अ अनरिजर्व्ड आपको जब भी आपका मेरिट नंबर आएगा, इट मे बी पॉसिबल, हम एक रैंडम मेरिट ले रहे हैं कि 590 जिनके मार्क्स हैं उसका सपोज छत्तीसगढ़ में मान लेते हैं 670 के आसपास रैंक है, सपोज है ना, ये बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं है, 670 रैंक है, तो 600, 669 तक वालों को अलॉट हो चुका है मान लेते हैं हम लोग। अब इनका नंबर आया, जब इनका नंबर आया तो सबसे पहले ये देखा जाएगा कि एज अ अनरिजर्व्ड इनको कौन सा कॉलेज मिल रहा है। हम लोग ऐसा मानते हैं कि इनको as a unreserved third choice मिल रहा है, इनके चॉइस फिलिंग का तीसरा चॉइस मिल रहा है, लेकिन एज अ ओबीसी इनको इनके चॉइस फिलिंग का पहला कॉलेज मिल रहा है। ठीक है, एज अ अनरिजर्व इनको चॉइस फिलिंग का तीसरा कॉलेज मिल रहा है, एज अ ओबीसी इनको इनके चॉइस फिलिंग का पहला कॉलेज मिल रहा है। अब इस स्थिति में अगर इन्होंने अपने चॉइस फिलिंग में इधर P T J N M को डाला होगा या इससे बेटर कॉलेजेस को भी डाले होंगे पाँचवें, छठवें और सातवें नंबर पे, है ना, P T J N M को हम लोग कर देते हैं और सिम्स बिलासपुर को ले लेते हैं और अपन आज के आगे जगदलपुर को ले लेते हैं, जगदलपुर को ले लेते हैं। इन्होंने ऐसा रैंडम चॉइस फिलिंग किया हुआ था, ठीक है। तो अब इस स्थिति में अगर पंडित जैन मेडिकल कॉलेज में सीट वैकेंट भी है तो इनको अलॉट नहीं किया जाएगा, राइट। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा क्योंकि इन्होंने अपने पहले चॉइस में क्या डाला है, भिलाई डाला है। तो पीटीजेएनएम वैकेंट है, सिम्स वैकेंट है, जगदलपुर वैकेंट है और राजनांदगांव वैकेंट है। उस स्थिति में भी इनको नीचे के चॉइस अलॉट नहीं किए जाएंगे, इनको इनका पहला चॉइस। अगर गलती से किसी के सलाह से इन्होंने यहाँ पे जीएमसी महासमुंद डाल दिया होता है, जीएमसी महासमुंद, राइट, तो उस स्थिति में इनको कौन सा कॉलेज मिलता? एज अ अनरिजर्व्ड सपोज इनको रायगढ़ मिल रहा है और एज अ ओबीसी इनको मिल रहा है जीएमसी महासमुंद, तो एज अ ओबीसी इनको फर्स्ट चॉइस अलॉट कर दिया जाएगा। तो इन चीज़ों का ध्यान आपको रखना है कि कभी भी जैसे चॉइस फिलिंग में आप डालें, कई सारे बच्चे ये भी कर रहे हैं, इसी उदाहरण को हम लोग थोड़ा कम मार्क्स पे ले लेते हैं, मान लेते हैं 540 नंबर है, सपोज 540 नंबर है। अब इनको गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट दोनों चाहिए, गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट दोनों चाहिए। उस स्थिति में कई लोगों ने इनको सजेस्ट कर दिया कि भाई आप ओबीसी कैंडिडेट हो, 540 नंबर में आपको गवर्नमेंट कॉलेज तो मिलने की संभावना बिल्कुल जीरो है, इसलिए आप पहले ही राउंड से, फर्स्ट राउंड से ही प्राइवेट को ऊपर में रख दो। तो इन्होंने पहले चॉइस में क्या डाल दिया, S S I M S. दूसरे चॉइस में क्या डाल दिया, suppose S B I M S. Suppose आप दूसरे कैटेगरी और मार्क्स को भी यहाँ फिट करके देख सकते हैं। तीसरे चॉइस में इन्होंने डाल दिया रिम्स।
क्यों? क्योंकि किसी ज्ञानी ने इनको बता दिया था कि भाई इस मार्क्स पे तो गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की संभावना कम है, इसलिए पहले ही राउंड से आप बुक कर लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। देखिए, मान लीजिए अगर आपने इस तरीके से डाला हुआ है, इसको मैं क्लियर कर ले रहा हूँ, है ना, और आपको समझा देता हूँ। इसी पे ओबीसी कैंडिडेट के तौर पे ही समझा रहा हूँ मैं चीज़ों को आपको। तो इन्होंने ऐसा चॉइस डाला है, फिर चौथे नंबर से इन्होंने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज डालना चालू किया है, ठीक है। अब सपोज करिए कि ऐसा मैंने कहा कि ठीक है, सबको यही लगता है कि भाई इस साल जो ओबीसी का कट ऑफ है इस मार्क्स तक नहीं आएगा, लेकिन कौन जानता है एग्जैक्ट डेटा कितने ओबीसी हैं, जितने भी छत्तीसगढ़ में क्वालिफाई किए हैं उसमें से कितने एसटी हैं, कितने एससी हैं, कितने ओबीसी हैं, एग्जैक्ट डेटा किसी के पास नहीं है, सिर्फ मार्क्स की लिस्ट, लिस्ट है, ठीक है। तो अब इन्होंने ये डाला, जब अलॉटमेंट की बारी आएगी तो इनके ऊपर मेरिट वालों का अलॉट हो चुका है, इनका नंबर आया, तो सबसे पहले देखा जाएगा एज ए अनरिजर्व इनको क्या मिल रहा है। मान लो एज ए अनरिजर्व इनको कोई क्या मिल रहा है, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज सपोज कर लेते हैं कि या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज मिल रहा है एज ए अनरिजर्व, ठीक है, सपोज कर लेते हैं। फिर ये देखा जाएगा कि एज ए ओबीसी इनका बेस्ट चॉइस क्या है। हो सकता है कि उस समय इनके फर्स्ट चॉइस में ओबीसी की सीट खाली हो और सीधे उनको क्या दे दिया जाएगा, एसएसआईएमएस। इसका मतलब ये है कि इवन अगर आपने पर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के ऊपर में डाल दिया और नीचे कोई गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की आपकी कैटेगरी की आपके क्लास की सीट वैकेंट भी रहती है तो आपको वो अलॉट नहीं की जाएगी। इसलिए मैंने कहा था कि चॉइस फिलिंग करने से पहले सावधानी बरतें। मैंने जो वीडियो बताया है, जो मेथड बताया है, वही एकमात्र सही मेथड है चॉइस फिलिंग का। इसके अलावा कोई भी अगर कुछ दूसरे तरीके से बता रहा है वो बिल्कुल गलत मेथड है, उस तरीके से मत जाइएगा, आप फंस जाएंगे। मैंने अपनी स्वयं की काउंसलिंग भी कराई है, एज वेल एज पिछले कई सालों से मैं बच्चों को काउंसलिंग से रिलेटेड गाइडेंस प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो जिस विधि से मैंने बताया अगर आप वो फॉलो करते हैं तो ठीक है, बाकी आपकी मर्जी। कोई कैटेगरी के कैंडिडेट लेते हैं, सपोज एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, 390 मार्क्स हैं। अब इसने कहीं कहीं से दो चार दस जगह के काउंसलर से पता कर लिया कि भाई 390 मार्क्स में कौन सा कॉलेज मिलेगा। इन्होंने फर्स्ट प्रायोरिटी में ही डाल दिया जीएमसी कोरबा, इन्होंने पहले प्रायोरिटी में डाल दिया जीएमसी कोरबा। अब अगर मैं आपको बता दूं कि जीएमसी कोरबा से अच्छे कॉलेजेस की सीट भी वैकेंट रहेगी ना, तो सेकेंड थर्ड चॉइस इनको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, क्योंकि फर्स्ट प्रायोरिटी में इन्होंने कहा जीएमसी कोरबा डाला है। अगर इस स्थिति में सिम्स की सीट खाली होती है, इस स्थिति में राजनांदगांव की सीट खाली होती है, इस स्थिति में जगदलपुर की खाली होती है इस मार्क्स पर, तो भी उनको ये कॉलेज नहीं दिया जाएगा, इनको इनके चॉइस फर्स्ट चॉइस के अकॉर्डिंग कॉलेज दे दिया जाएगा। इसलिए चॉइस फिलिंग में सावधानी बरतें, सही मेथड से चॉइस फिलिंग करें, और उम्मीद करता हूं कि अब चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं ऐसे इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.